नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। मैं हूं राहुल और आप देख रहे हैं ई विद्या चैनल्स। चैनल नंबर एक पर हाजिर हैं हम आज का अपना ये लाइव इंटरेक्टिव सेशन लेकर, जो कि है इंक्लूसिव क्लासरूम का सेशन। कक्षा है एक और विषय है हिंदी। अ, इसमें हम बात करने वाले हैं एक पाठ की जिसका शीर्षक है गेंद बल्ला। अ, इस पर हम बाद में चर्चा करेंगे। फ़िलहाल आप मेरे साथ स्क्रीन पर देख रहे हैं मिस मेघा रमन को। अ, मेघा नमस्कार, आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेघा इंटरप्रीटर है और आज हम जो भी पढ़ाई करेंगे, जो भी हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे, उसे ये इंटरप्रीट करेंगी साइन लैंग्वेज में। अ, अब हम आगे बढ़ें, अपना सेशन शुरू करें, उससे पहले अ, मैं आप सबके साथ एक जी ट्वेंटी का अनाउंसमेंट है which I would like to share with you all. We are proud that India assumed the G twenty presidency and will convene the G twenty Leaders Summit for the first time in the country in 2023. A nation deeply committed to the democracy and multilateralism, India's G20 presidency would be a watershed moment in the history as it seeks to play an important role by finding the pragmatic global solutions for the well-being of all and in doing so manifest the true spirit of Vasudhaiva Kutumbakam or the world is one family. Uh, इस संदेश के साथ हम अपना ये लाइव इंटरेक्टिव सेशन शुरू करते हैं जिसमें हम गेंद और बल्ले की बात करने वाले हैं। हमारे साथ स्टूडियो में मिस पूजा राणा हैं, आप टीजीटी हैं सर्वोदय कन्या विद्यालय गाजीपुर में। पूजा जी नमस्कार, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार, नमस्कार आप सभी को, धन्यवाद।
और अ, सबसे अच्छी बात यह है कि आज एक ऐसा अ, मुझे लग रहा है पाठ का शीर्षक ही है कि उसमें पढ़ाई कम खेल ज़्यादा लग रहा है और इंक्लूसिव क्लासरूम भी है। आप वैसे मैं आप सबको ये भी बता दूं कि आप हमारे इस लाइव इंटरेक्टिव सेशन का हिस्सा बन सकते हैं। यदि आपके पास कोई प्रश्न है, कोई जिज्ञासा है, तो आप eight eight zero zero four four zero five five nine पर हमें सीधे फ़ोन कर सकते हैं और अपना प्रश्न पूछ सकते हैं। तो पूजा जी, हम कैसे शुरू करेंगे आज का पाठ? मुझे बड़ी जिज्ञासा हो रही है कि गेंद बल्ला कहाँ है। मैं सोच रहा हूँ कि आज गेम्स पीरियड है लग रहा है।
बिल्कुल, बच्चे भी इसी तरह से इंटरेस्ट लेने वाले हैं, इस पाठ में बहुत रुचि लेते हैं क्योंकि बच्चों से जुड़ी हुई बात है गेंद और बल्ला, और लगभग सभी बच्चे गेंद और बल्ले से खेलते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
कक्षा एक के बच्चे ज़रूर अपने घर में या घर के बाहर गेंद बल्ले का खेल तो कभी ना कभी खेला होगा।
हम्म।
ये जो पाठ है राहुल जी, एक छोटी सी कहानी है जो कि रिमझिम पाठ्य पुस्तक में दी गई है और इस कहानी में क्या कुछ हो रहा है और क्या होने वाला है वो देखते हैं।
जी। ठीक है। हम्म। हम्म।
चलते हैं एक चित्र की तरफ।
ठीक है।
तो आपको स्क्रीन पर एक चित्र दिखाई दे रहा है राहुल जी, क्योंकि हमारे दर्शक, हमारे बच्चे हमारे साथ नहीं हैं, तो मैं आपको अभी क्लास वन का स्टूडेंट अज्यूम करती हूँ और आपसे पूछना चाहूँगी कि आपको इस चित्र में क्या-क्या दिखाई दे रहा है।
हम्म। आ, ऐसा लग रहा है कि ये किसी मैदान का दृश्य है जहाँ पर पेड़ है, घास फूस लगी हुई है और दो चीज़ें ऐसी दिखाई दे रही हैं जो बातें कर रही हैं अपनी आँखों से।
जी।
आ, एक गेंद है और एक बल्ला है।
हाँ हाँ।
बल्ला ऐसा लग रहा है जैसे कुछ परेशान है, हैरान है, कुछ उसका खो गया है जैसे।
बिल्कुल।
और जो गेंद है उसकी एक आँख दिखाई दे रही है, संभवतः जिस जगह से ये तस्वीर ली गई है या देखा जा रहा है, यदि हम ऐसे कहें, तो उसकी एक आँख दिखाई दे रही है और वो सहमी हुई सी है जैसे वो किसी से छुप छुप रही हो।
छुप रही हो। बिल्कुल सही। हमारी कक्षा एक के राहुल जी तो बड़े ही होशियार बच्चे निकले हमारे, क्योंकि उन्होंने बारीकी पर ध्यान दिया और चित्र में जो हमें गेंद और बल्ला, दो चरित्र जो दिखाई दे रहे हैं, दो चीज़ें, उनके एक्सप्रेशन को, उनके जो आँख से, मुंह से आपको चित्रण दिखाई दे रहा है, आप उसे जान पाए।
<laughs> जी। हम्म। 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 हम्म।
तो बिल्कुल सही। इसी तरह हम क्लास में अपने अपनी कक्षा में भी बच्चों से, बच्चों को सीधा कहानी पे ना लाके, क्योंकि गेंद और बल्ला बच्चों से जुड़े हुए बच्चों के इंटरेस्ट की चीज़ है, तो एक चित्र से हम शुरुआत कर सकते हैं, या ये चित्र दिखाना अगर नहीं भी पॉसिबल है तो हम गेंद और बल्ला क्लास में लेके भी जा सकते हैं, जैसा कि हम आज साथ लाए भी हैं।
जी। जी। बिल्कुल। बिल्कुल, इंक्लूसिव क्लासरूम के लिए मुझे लगता है स्टोरी टेलिंग, जैसे आपने मुझसे कहा कि अब बताइए कि क्या आपको चित्र में दिखाई दे रहा है, तो जो पीयर ग्रुप है उसमें भी बच्चों की सहायता हो जाती है।
जी।
तमाम ऐसे मुझे लगता है गुंजाइश है कि उन्हें आसानी से बताया जा सकता है बच्चों को।
बिल्कुल। बिल्कुल। राहुल जी ने बिल्कुल सही बात कही कि हो सकता है कक्षा में ऐसे बच्चे हों जिन्हें देखने में परेशानी हो, तो ये चित्र हम किस तरह से कक्षा में लेके जाएं।
हम्म हम्म। हम्म।
एक तरीका तो वही है जैसे राहुल जी ने इस चित्र का वर्णन किया।
हम्म।
चित्र को हम वर्णित कर सकते हैं शब्दों में, जैसे कि ये पाठ गेंद और बल्ला से लिया गया एक चित्र है।
हम्म।
इस चित्र में हमें नीला आसमान दिखाई दे रहा है, एक पेड़ का तना दिखाई दे रहा है जिस पे हरी घास, हरे पत्ते लिपटे हुए हैं, और जो पेड़ का तना है लकड़ी के इस तरफ एक गेंद दिखाई दे रही है जिसकी एक ही आंख हमें दिख रही है।
हम्म
दूसरी तरफ एक मैदान का दृश्य है, मैदान में हमें एक बल्ला दिखाई दे रहा है और ख़ास बात यह है कि ये गेंद और बल्ला, इन दोनों की आंख भी है, नाक भी है, हाथ भी है।
हम्म। हम्म, बिल्कुल।
और अगर हम बल्ले को देखें तो बल्ला, बल्ले का एक हाथ अपने सर की तरफ है, वो सर खुजला रहा है।
तो ऐसा हम कब करते हैं?
बिल्कुल।
जब हम कुछ ढूंढ रहे होते हैं, कोई विचार, कोई आइडिया आने वाला हो कि कहाँ होगा।
अ, बिल्कुल। हम्म। जी।
और अगर हम गे-, गेंद को देख रहे हैं तो बच्चों हमें उसकी एक आंख दिखाई दे रही है, क्योंकि संभवतः जिस, अ, दृश्य से ये दृश्य लिया गया है और गेंद क्योंकि गोल होती है, गोलाकार होती है, तो हमें एक हिस्सा साइड से, साइड का दृश्य इसका दिख रहा है, तो हमें एक आंख दिखाई दे रही है और गेंद छुपी हुई है घास और झाड़ियों के पीछे।
हम्म।
तो इस तरह का चित्र का वर्णन कक्षा में अध्यापिका भी कर सकती हैं या फिर बच्चे आपस में जब ग्रुप में बैठते हैं वो भी एक दूसरे को चित्र का वर्णन कर सकते हैं।
बिल्कुल। कर सकते हैं।
तो राहुल जी, भाषा की कक्षा में शुरुआत ही भाषा की यहीं से हो गई कि बच्चे एक दूसरे को चित्र एक्सप्लेन कर रहे हैं।
हम्म, हम्म। हम्म।
आगे आते हैं कहानी की तरफ।
जी।
तो प्यारे बच्चों, ये कहानी मैं आपके लिए पढ़ रही हूँ, आप सभी ध्यान से सुनेंगे और कहानी को एंजॉय करेंगे।
हम्म।
गेंद ने बल्ले से कहा, तुम मुझे क्यों मारते हो? बल्ले ने कहा, मारूं नहीं तो खेल कैसे हो? गेंद जब बल्ले के पास आई तो उसने उसे जोर से मारा। गेंद कुदकती फुदकती दूर जाकर एक झाड़ी में छिप गई। अब राहुल जी, यहाँ पर हम कहानी को रोककर बच्चों से अंदाज़ा लगवा सकते हैं कि आगे क्या हुआ होगा।
हम्म। हम्म।
क्या आपका भी आपके साथी से कभी झगड़ा होता है या आप नाराज़ हो, होते हैं, और नाराज़ होते हैं तो आप क्या करते हैं?
बिल्कुल, मैं मुझे लगता है कक्षा एक की यदि बात करें तो सबसे पहले तो ये होगा कि बातचीत बंद हो जाएगी।
बिल्कुल
और आप कहेंगे कि चलो ठीक है, अब हमारा झगड़ा हो गया तो अब हम बात नहीं कर रहे हैं।
बात नहीं करेंगे, लेकिन ये झगड़ा कितने दिनों तक चलता है?
हम्म। कुछ समय कुछ समय, दिन तो होते ही नहीं है मुझे लगता है और सबसे अच्छी बात ही वही है कक्षा में एक में कि वो झगड़ा ज़्यादा दिनों तक चलता ही नहीं है, कुछ समय के लिए रहता है।
बिल्कुल, तो ऐसा ही शायद इस कहानी में हुआ है।
अच्छा।
आपको क्या लगता है क्या हुआ होगा? क्या गेंद ज़्यादा देर तक छुपी रही होगी?
फिर कक्षा मुझे लगता है कक्षा एक को की मेरी बात को यदि आपने सही सिद्ध कर दिया है तो कुछ ऐसा ही हुआ होगा।
बिल्कुल, कहानी में रोचकता को बनाए रखने के लिए ये ज़रूरी होता है क्योंकि कक्षा एक के बच्चे हैं, उनका अटेंशन स्पैन कम होता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
हो सकता है कहानी सुनते सुनते वो थोड़ा बोर हो जाएं या उनका ध्यान भटक जाए, तो कहानी पर ध्यान लाने के लिए, बीच में रोचकता बनाए रखने के लिए बच्चों से इस तरह के प्रश्न पूछे जा सकते हैं। तो आगे देखते हैं कहानी में क्या हुआ।
हम्म।
अब बल्ला उसे ढूंढता रहा, ढूंढता रहा, ढूंढते ढूंढते शाम हो गई। अंधेरा घिरने लगा। गेंद खुश थी कि बल्ला परेशान हो रहा है। बल्ला निराश होकर लौट चला। तभी गेंद ने झाड़ी में से चिल्लाकर कहा, मैं यहाँ हूँ, आओ मुझे ले लो। बल्ले ने उसे झाड़ी के नीचे से खींचकर उठा लिया। गेंद ने कहा, देखो अब मुझे मारना मत। तो राहुल जी, ये थी हमारी कहानी। प्यारे बच्चों, आपको कहानी समझ आई होगी और अच्छी लगी होगी। बच्चे तो कक्षा में इस कहानी को खूब एंजॉय करते हैं।
हम्म।
तो राहुल जी आगे बढ़ते हैं।
ठीक है।
अब कहानी में क्योंकि गेंद और बल्ले की बात हुई है और गेंद और बल्ला हम कक्षा में ना लाएं ऐसा तो हो नहीं सकता।
<laughs>
तो हम भी आज की अपनी कक्षा में गेंद और बल्ला लाए हैं, बच्चों को वो दिखाया जा सकता है, उसके साथ एक आध एक्टिविटी करवाई जा सकती है।
ठीक है। बिल्कुल। देखिए मैंने हम दोनों लोगों ने ये चीज़ें रखी हुई हैं। ये देखिए अब मैं अपना ये बैट निकालता हूँ, बहुत ही बड़ा, ये मेरा बैट है एक्चुअली, इसलिए इतना बड़ा है।
आ,
कक्षा एक का बैट तो नहीं है ये।
बिल्कुल।
और मैंने सोचा कि आज क्यों ना इंक्लूसिव क्लासरूम में अपना कुछ सामान भी ले जाया जा सके। तो ये देख रहे हैं आप, ये बल्ला है जिसकी तस्वीर का वर्णन किया गया और जो बच्चे देख सकते हैं आसानी से वो अपनी पुस्तक में जिस बल्ले को देख रहे हैं वो इसी की बात हो रही है, कह सकते हैं आप।
और मेरे हाथ में एक गेंद है, तो बच्चे गेंद से भी खेलते हैं।
जी।
गेंद और बल्ला कक्षा में लाके बच्चों को दिखाया जा सकता है।
हम्म।
अगर हम बच्चों से भी उनके खिलौने मंगवाएं तो हो सकता है ये जो बल्ला है हम लकड़ी का लाए हैं, राहुल जी आप लकड़ी का लाए हैं, लेकिन प्लास्टिक में भी मिले, छोटे साइज़ का भी हो, तो सभी बच्चे उस बल्ले के आकार को छूकर महसूस कर पाएंगे और एक दो खेल भी खेल पाएंगे।
हम्म हम्म। जी। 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 हम्म हम्म। बिल्कुल। मुझे लगता है जो ये दृश्य यहाँ पर दिखाया गया जिसमें पेड़ है और संभवतः उसका बिल्कुल नीचे का हिस्सा दिखाया गया है जहाँ जड़ होती है, जिसकी आड़ में गेंद छिपी हुई है, ये तो स्कूल में बहुत आसानी से हो सकता है क्योंकि बच्चे खेलेंगे और गेंद खो जाएगी, फिर उसे ढूंढने जाएंगे।
बिल्कुल।
तो ये दृश्य वहाँ पर मुझे लगता है देखा जा सकता है।
ढूंढने भी जाएंगे। बिल्कुल।
चलिए, तो हम अपना ये बैट जो बॉल है इसको रख लेते हैं। अब आगे बढ़ते हैं कि और पढ़ाई भी तो करनी है खेल के साथ।
बिल्कुल।
चलिए।
आगे आगे आते हैं।
हम्म।
अब कहानी में खेलों की बात हुई है, कहानी में गेंद और बल्ले के खेल की बात हुई है।
हम्म।
तो यहाँ पर गेंद नाराज़ है बल्ले से क्योंकि बल्ला उसे मारता है और गेंद को चोट लगती होगी।
हम्म।
तो और ऐसे कौन से खेल हैं राहुल जी जिसमें हाँ एक चीज़ से दूसरी चीज़ को मारा जाता है? तो एक छोटा सा प्रश्न है यहाँ पे, ये आपके रिमझिम पाठ्य पुस्तक से ही लिया गया है। गिल्ली डंडे के खेल में गिल्ली को डंडे से मारते हैं, बैट बल्ले के खेल में बैट गेंद को बल्ले से मारते हैं।
हम्म। हम्म।
अब कुछ और खेल के नाम बताइए जिनमें एक चीज़ से दूसरी चीज़ को मारा जाता है।
आ, इसमें हम एक और खेल जोड़ सकते हैं बहुत आसानी से, बैडमिंटन, जिसे हम चिड़ी बल्ला भी कहते हैं। उसमें चिड़िया को जो है मारा जाता है, एक ओर से दूसरी ओर वो जाती है। और
चिड़ी बल्ला नहीं, उसे हम चिड़ी छक्का कहते हैं ज़्यादातर।
अच्छा, चिड़ी छक्का होता है।
हाँ।
चलिए, मुझे लगा क्योंकि स्थानीय स्तर पर यदि देखा जाए तो अलग-अलग नाम हो सकते हैं, तो मैंने अपने क्षेत्रीयता के हिसाब से जो बताया, मुझे लगता है चिड़ी बल्ला बिल्कुल सही है।
बच्चों की क्षेत्रीय अलग नाम। चिड़ी छक्का, हाँ बिल्कुल।
चलिए।
इसी तरह हम कक्षा में बच्चों से उनसे जुड़े सवाल पूछ सकते हैं।
हम्म हम्म।
बच्चों, मैं उम्मीद करती हूँ कि आप भी इसके जवाब दे रहे होंगे कि कौन-कौन से ऐसे खेल हैं जिसमें एक चीज़ से दूसरी चीज़ को मारा जाता है।
हम्म। हम्म।
एक जवाब तो आपकी तरफ से आ गया, चिड़ी बल्ला, चिड़ी छक्का या बैडमिंटन।
हम्म। हम्म।
दूसरा जवाब यही प्रश्न में है, गिल्ली डंडा।
डंडा।
इसके अलावा बच्चे, मैंने स्कूल में लंच टाइम में खेलते हुए देखा है, एक पिट्ठू, पिट्ठू के ऊपर दूसरा पिट्ठू, तीसरा पत्थर बड़े साइज़ से छोटे साइज़ के होते जाते हैं और बॉल से उसे ज़ोर से मारा जाता है एक तरफ से।
बिल्कुल। जी। हम्म। एक तौर से मारा जाता है। जी।
तो इस खेल का नाम होता है स्टाम्पू या पिट्ठू। तो बच्चे इस गेम को खेलते हैं।
ठीक है।
इसमें भी टारगेट होता है, ज़ोर से बॉल को उस टावर पे मारा जाता है, पत्थर गिर जाते हैं।
ताकि वो सारे बिखर जाएं।
फिर जितने बच्चे भाग रहे होते हैं वो भागते हैं और उनका ये होता है कि उन्हें वो सारे दोबारा लाइन में लगाने हैं।
हम्म। हाँ, टीम वाइज होते हैं वो, चार लोग जो है उसको फिर से टावर बनाने में मेहनत कर रहे होते हैं और वो गेंद से उन्हें मारा जाता है कि यदि वो गेंद उन्हें छू गई टावर बनने से पहले तो वो हार जाएंगे।
टीम गेम होता है।
ये भी एक तरीके का मुझे लगता है मैच है जिसे बच्चे बहुत ज़्यादा लुत्फ़ उठाते हैं इसका स्कूल में, ख़ासकर जब लंच का टाइम होता है तो।
बिल्कुल।
चलिए।
अब इस वाली गतिविधि में हमें ज़्यादा से ज़्यादा अवसर बच्चों को देने हैं।
हम्म।
उन्होंने खेल का नाम बताया तो उनसे पूछा जा सकता है, अच्छा आप इस खेल को किस तरह से खेलते हैं।
हम्म।
तो मैं उम्मीद करती हूँ कि बच्चे बता पाएंगे कि वो इन इस तरह के खेलों को किस तरह से खेलते हैं, कौन-कौन से नियम हैं जो उन्हें फॉलो करने होते हैं।
हम्म।
आगे चलते हैं।
ठीक है।
अब कहानी में क्या हुआ है, गेंद खो गई है और बल्ला उसे ढूंढ रहा है।
हम्म।
अब जब तक गेंद नहीं मिलेगी तो गेंद बल्ले का खेल नहीं खेला जाएगा। तो ऐसे ही बहुत सारे खेल हैं जिसमें किसी एक चीज़ के बिना वो खेल होना संभव नहीं है। अब ये छोटी सी एक्टिविटी एक और है जो कि बच्चों से पूछी जा सकती है। गुल्ली खो गई, गिल्ली डंडे में अगर गुल्ली खो गई तो क्या नहीं खेला जा सकता, कौन सा खेल है जो नहीं खेला जा सकता?
गुल्ली खो गई तो गिल्ली डंडा नहीं खेल पाएंगे।
गुल्ली खो गई तो गुल्ली डंडा नहीं खेल पाएंगे, बिल्कुल सही।
नहीं खेल पाएंगे।
और मांझा खो गया तो?
पतंग नहीं उड़ा पाएंगे।
बिल्कुल, हमने ये चैप्टर पहले पढ़ा भी है, पतंग नाम की कविता कक्षा एक की पाठ्यपुस्तक में ही है और पतंग हमने पोयम पढ़ी है, सरसर सरसर उड़ी पतंग।
हम्म। हम्म।
तो उसमें हमने देखा था कि मांझा भी हमें दिखाया गया था, पतंग भी दिखाई गई थी। तो मांझा खो गया तो पतंग नहीं उड़ा पाएंगे। अच्छा, पासा अगर खो गया तो?
हम्म, फिर तो जो मेरा फेवरेट है यानी कि सांप सीढ़ी।
सांप सीढ़ी।
और अगर पासा खो गया तो फिर 99 पे काटेगा कौन?
<laughs> बिल्कुल सही, 99 तक पहुंच ही नहीं पाएंगे अगर पासा खो गया तो।
खा बिल्कुल, क्योंकि वो जो मुझे लगता है उस खेल का जो एक चार्म है, उस खेल का जो एक अपना प्रभाव है बच्चों पर, वो हमेशा बना रहता है और कोई भी ऐसा नहीं होता जिसको कि निन्यानवे पर उस सांप ने ना काटा हो।
<laughs> बिल्कुल। बिल्कुल, ज़रूर काटते हैं, कम से कम 2-3 बार तो पहुंचना ही पड़ता है 99 को पार करने के लिए।
बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल, तब कहीं जाकर गुंजाइश बनती है चार लोगों में कि हाँ तीसरे नंबर पर आप जीत पाएंगे। चलिए।
तो देखिए राहुल जी, एक छोटी सी कहानी से ही हमें कितने अनुभव, आप कितने अनुभव अपने बचपन के साझा कर पा रहे हैं हमारे पास।
बिल्कुल, जी, बिल्कुल।
तो कक्षा में जब ये गतिविधि होगी, बच्चों के पास जो उस वक्त खेल रहे हैं, ये सब अनुभव अर्जित कर रहे हैं, तो उनके पास तो खजाना होगा।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
और इसीलिए बच्चों से जुड़े जुड़े हुए विषय लिए गए हैं। अगर आप रिमझिम की पाठ्य पुस्तक देखें, वही चीज़ें ली गई हैं जो बच्चों से जुड़ी हुई हैं। जैसे कि पासा खो गया तो पासे की बात आते ही आपको अपना सांप सीढ़ी याद आ गया।
हम्म।
अब चिड़ी खो गई तो
फिर तो चिड़ी बल्ला नहीं हो पाएगा, यानी बैडमिंटन नहीं हो पाएगा।
बैडमिंटन नहीं हो पाएगा। तो यानी कि खेल खेलने के लिए उससे जुड़े जो सामान है उसमें से एक भी सामान खो जाए तो दिक्कत होगी और वो खेल पूरा नहीं हो पाएगा।
हम्म।
आगे आगे चलते हैं।
ठीक है।
अब गेंद अगर खो गई आपके घर में, कुछ बच्चे घर में भी खेलते हैं गेंद और बल्ला। आपके घर में अगर गेंद खो गई तो आप उसे कहाँ ढूंढेंगे? तो राहुल जी ही आज हमारे लिए हमारे क्लास वन के स्टूडेंट हैं। राहुल जी, आप बताएंगे अगर आपके घर में आपकी गेंद खो जाए तो आप उसे कहाँ कहाँ ढूंढेंगे?
हम्म हम्म। आ, सबसे आसान तरीका तो ये है कि जो घर का बेड होगा उसके नीचे हो सकती है, या सोफ़ा यदि है उसके आगे पीछे हो सकती है।
बिल्कुल, घर के सोफे के आगे पीछे हो सकती है,
आगे तो क्या ही होगी, मुझे लगता है कि पीछे ही होगी, वहीं से ढूंढना पड़ेगा ताकि हम्म।
पीछे हो सकती है, बिस्तर के नीचे हो सकती है, और और कहाँ कहाँ ढूंढ सकते हैं?
और और मुझे लगता है कि यदि बहुत बच्चे शैतानी कर रहे हैं तो जाहिर सी बात है कि उनकी मम्मी ने छुपा भी दी हो, तो फिर तो फिर तो <laughs> ये भी आप कह सकती हैं कि मैं मेरे द्वारा अर्जित किया गया एक अनुभव है जो मैं आपके साथ साझा कर रहा हूँ आज, क्योंकि अ, ऐसा अक्सर होता ही है।
ये आपने बिल्कुल पते की बात बताई। जी।
और अभी देखिए परीक्षा का समय भी चल रहा है, तो ये कहा जाता है कि ठीक है, हमें बहुत ज़्यादा प्रेशर नहीं करना है कि पढ़ो पढ़ो पूरे टाइम ही, थोड़ा बहुत खेलना भी चाहिए।
हम्म।
लेकिन पहले ऐसा नहीं होता था। पहला मतलब परीक्षा आई तो सब खिलौने और ये जो खेल सामग्री है इनको छुपा दिया जाता था, इनको ताले में बंद कर दिया जाता था कि अब सिर्फ पढ़ना है।
अच्छा।
तो अब लकीली मुझे लगता है जो ये इस दौर के बच्चे हैं ये संभवतः बहुत ज़्यादा भा- भाग्यशाली हैं कि इनको सब चीज़ें मिल रही हैं और इनका जो जो एनवायरनमेंट है वो बिल्कुल अ, अच्छे से बनाया हुआ है सभी ने मिलकर।
बिल्कुल, भाग्यशाली इसलिए भी हैं क्योंकि हमारे बच्चे कक्षा दो तक तो एक अनौपचारिक असेसमेंट मूल्यांकन होता है जो कि डेली उनकी गतिविधियों के ऊपर के अनुरूप ही किया जाता है और ये परीक्षा रूपी हवा हमारे क्लास टू के बच्चों तक के लिए नहीं होता।
हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म।
तो वो मज़े से पढ़ते हैं, जो सीखते हैं वो बताते हैं और अपने दैनिक दुनिया से उसे जोड़ते हैं अपने अनुभवों को।
बिल्कुल। और अब ये तो वो बदलता दौर है जब परीक्षा को हौवा कहा ही नहीं जा सकता, परीक्षा को एक उत्सव बना दिया गया है और इसका श्रेय हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी को जाता है।
बिल्कुल।
तो बच्चे इस उत्सव का हिस्सा हैं और मुझे लगता है जैसा मैंने आपसे कहा कि हाँ, गेंद जो है छिपा दी जाती है तो फिर बहुत मशक्क़त करनी पड़ती है ढूँढने के लिए क्योंकि पता नहीं होता है कि छिपाई कहाँ है। <laughs>
हम्म, बिल्कुल। आ, तो इस तरह के छोटे-छोटी गतिविधियों से भाषा की कक्षा में, क्योंकि ये हिंदी भाषा की कक्षा है हमारी, बच्चों को सुनने के, बोलने के अवसर देकर उनकी भाषा का विकास किया जाता है।
हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म।
जैसे कि कहानी में ही देखा जाए, गेंद और बल्ला के साथ-साथ और अन्य खेलों से जुड़ी चीज़ों के भी नाम आए, जैसे गिल्ली डंडा,
हम्म। बिल्कुल।
चिड़ी और बल्ला, पासा, लूडो, सांप सीढ़ी, उनसे जुड़े नियम।
हम्म। हम्म।
तो इस तरह से बच्चों की शब्दावली को बढ़ाया जा सकता है छोटे-छोटे अनुभवों को लेकर।
हम्म हम्म। ठीक है।
अब एक बात बताइए, आपने कहा गेंद बल्ला, गेंद खो गई घर में कहाँ कहाँ ढूंढेंगे।
हम्म।
बच्चों, क्या आप गेंद और बल्ला घर में खेलते हैं? क्या आपकी मम्मी आपको खेलने देती थी घर में गेंद और बल्ला?
आ, पहले पहले आप ये कह सकती हैं कि हाँ, ऐसा गुंजाइश होती थी क्योंकि होता ये था कि घर में एक छोटा बैट होता था।
हम्म।
तब वॉशिंग मशीन का शायद निर्माण नहीं हुआ था या वो बहुत कम उपलब्ध हुआ करती थी, तो एक यंत्र हुआ करता था घर में जो कपड़े धोने के काम आता था, वो बैट का काम करता था और छोटी बॉल्स आया करती थी।
जी। अच्छा, मुझे लगता है कि आप थपकी की बात कर रहे हैं, उसे थपकी बोलते हैं।
<laughs> बिल्कुल, और उससे जो है कभी-कभी अ, प्रसाद भी मिलता था बच्चों को। तो होता ये था कि उसी से हम बैट बना लिया करते थे और इतनी थोड़ी जगह हुआ करती थी कि घर में खेल लिया करते थे। लेकिन समय के साथ जब चूँकि चीज़ें बढ़ती गईं, हर चीज़ का विस्तार होता गया, तो मुझे लगता है कि घर में तो खेल पाना संभव नहीं था।
संभव नहीं था, बिल्कुल। तो इसी भाषा की कक्षा से ईवीएस को जोड़ते हुए हम बच्चों को बता सकते हैं कि कुछ खेल घर में खेले जाने वाले होते हैं और कुछ खेल बाहर खेले वाले खेले खेलने वाले, जिनके लिए हमें मैदान की ज़रूरत पड़ती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इंडोर गेम्स, आउटडोर गेम्स का कॉन्सेप्ट भी इस पाठ के माध्यम से बच्चों को दिया जा सकता है। बच्चों से पूछा जा सकता है कि कौन-कौन से खेल खेलने के लिए उन्हें घर के बाहर जाना पड़ता है और कौन से खेल वो घर के अंदर खेल सकते हैं। तो कौन से खेल ऐसे हैं राहुल जी जो आप घर के अंदर खेलते थे और आपको डांट नहीं पड़ती थी, मम्मी कहती थी घर में हो तो यही खेल खेलो?
कैरम।
कैरम बोर्ड, बिल्कुल।
कैरम के अलावा जैसे आपने लूडो बताया, सांप सीढ़ी बताया आपने, और इसके अलावा शतरंज का भी खेल हुआ हुआ करता था।
और अभी भी रहता ही है, मुझे लगता है कि इस तरीके के खेल बच्चों में भी आज भी उतने ही लोकप्रिय हैं।
बिल्कुल।
और इसके अलावा जैसे आपने स्टापू की बात की या जो हम जिसको आपने मारने वाला बताया था वो कौन-सा खेल था जिसको पिट्ठू जिसे आप कह रही हैं, तो उस तरीके की जो खेल थे वो घर में छोटी-सी जगह में खेले जा सकते थे।
पिट्ठू।
लेकिन बहुत वृहद रूप में जब पिट्ठू भी खेलना होता था तो उसके लिए भी बाहर ही जाना होता था।
बाहर जाना होता था। बिल्कुल, छोटे-छोटे खेल मुझे भी याद हैं अपने बचपन के। ऊंच-नीच का पापड़ा, जिसके लिए हमें गली में ही जाना पड़ता था, जो सीढ़ी होती थी वो ऊंचाई, वहाँ पर खड़े हो गए।
<laughs> बिल्कुल, बिल्कुल। जी। हुँ, हुँ।
तो छोटे-छोटे खेल थे, वो अनुभव हैं जो कि साझा किए जा सकते हैं।
बिल्कुल।
और बच्चों, आपको भी ये गतिविधि दी जा रही है कि आप अपने पेरेंट्स से पूछ सकते हैं कि वो अपने बचपन में कौन-कौन से खेल घर में खेलते थे और किन खेलों को उन्हें खेलने के लिए बाहर जाना पड़ता था, और क्या आप अभी भी उन खेलों को खेल रहे हैं। तो आगे आते हैं, क्योंकि भाषा की कक्षा है तो मात्राओं की, आवाज़ों की, शब्दों की बात ना हो तो ये कक्षा अधूरी है।
बिल्कुल।
तो अगर हम इस पाठ को देखते हैं, पाठ पर आते हैं एक बार फिर से।
हुँ।
कुछ आवाज़ें हैं जो एक सी हैं, जैसे कि गेंद। गेंद में कुछ खास मात्रा का आप अनुभव कर पा रहे हैं?
अ, हाँ, बिल्कुल उसमें ओ ना का साउंड है मुझे लगता है, ना का स्वर है, ना से आवाज़ आ रही है, नाक का स्वर है।
ना से, एक नाक से आवाज़ आ रही है, गेंद। एक और शब्द पे आते हैं मारूं। मारूं
उसमें भी ना का स्वर है।
ना का स्वर है, लेकिन अगर हम गेंद और मारूं शब्दों को देखें तो एक में बिंदी आई है और एक में चंद्र बिंदु।
हुँ। हुँ।
ऐसे ही इस पाठ में और भी शब्द हैं जहां पर हम इन आवाज़ों का अनुभव कर सकते हैं। तो आइए आते हैं इन आवाज़ों की तरफ।
हुँ।
जैसे कि एक शब्द दिया गया है अंधेरा, तो हम इसे लिख कर देखते हैं, अंधेरा।
अंधेरा।
इसमें आया है चंद्र बिंदु।
हुँ।
एक और शब्द है ढूंढना।
हुँ।
अब एक और शब्द है जो कि हमारे पाठ के शीर्षक में ही है, गेंद।
गेंद।
तो राहुल जी, क्या आप मुझे बता पाएंगे अंधेरा और गेंद में क्या आप आवाज़ों में कुछ डिफरेंस देख पा रहे हैं?
हुँ। बिल्कुल, मुझे लगता है गेंद में केवल एक बिंदी है, जबकि अंधेरा में तो पूरा चंद्रबिंदु लगाया हुआ है।
बिल्कुल, ये हम देख रहे हैं, लेकिन बच्चों जब हम इन्हें बोलते भी हैं तो चंद्र बिंदु वाले शब्दों को बोलते हुए आप ध्यान देंगे कि आपकी नाक के साथ-साथ मुंह से, गले से भी आवाज़ आती है।
हुँ। हुँ।
लेकिन जब सिर्फ बिंदी वाले शब्द होते हैं उसमें ध्वनि नाक से आती है।
ठीक है।
तो बच्चों को इस तरह की एक्टिविटीज़ और शब्दों के साथ करवाई जा सकती है, जैसे कि चांद, चंदा। अब यहाँ पे जो डिफरेंस है बच्चों को सिर्फ बुलवाया जाए, एक बार चांद, चंदा, तो जब आन की आवाज़ आएगी तो बच्चे खुद से ऑब्जर्व करेंगे कि आवाज़ नाक और मुंह से मिलके आ रही है और चंदा में सिर्फ नाक से हम आवाज़ निकाल रहे हैं।
बिल्कुल। हम्म।
तो इस तरह से बच्चों को अनुनासिक और अनुस्वार शब्दों की तरफ उनकी पहचान करवाई जा सकती है। तो इस तरह से इस पाठ में हम इन शब्दों को भी लेके आ सकते हैं। तो राहुल जी आगे चलते हैं।
बिल्कुल।
इस पाठ में कुछ मुख्य शब्द आए हैं, जैसे कि कुदकती फुदकती, इसका मतलब होता है कूदना और फांदना, यहाँ वहाँ घूमना।
हम्म। हम्म।
अंधेरा यानी कि बिल्कुल ही डार्कनेस, जब कुछ दिखाई ना दे, और परेशान होना, क्योंकि हमारा बल्ला परेशान था जब उसे गेंद मिल नहीं रही थी, और बच्चे भी परेशान हो जाएंगे अगर गेंद ना मिले और बल्ला हाथ में हो, तो वो वाली स्थिति, अवस्था।
हम्म, हम्म। <laughs> जी। चलिए, ये तो मुख्य शब्द हैं और इन्हें पहले ही इस व्याख्या के दौरान ही अ, मेघा ने जो है इंटरप्रेट कर दी हैं। फिर भी मैं अ, मेघा से कहूँगा कि आप ये तीनों शब्द जो है एक बार फिर से हमारे दर्शकों के लिए इंटरप्रेट करें साइन लैंग्वेज में। पहला है कुदकती फुदकती, दूसरा है अंधेरा, तीसरा है परेशान। तो चलिए, ये देखा आपने साइन लैंग्वेज में कितने आसानी से ये जो शब्द हैं मेघा ने आपके लिए इंटरप्रेट किए। और मुझे लगता है जब इंक्लूसिव क्लासरूम की बात होती है तो ये जो साइन लैंग्वेज का एक हमें सबसे अच्छा मुझे लगता है नेमत मिली हुई है, बहुत अच्छी है।
बिल्कुल।
इससे जो तमाम चीज़ें हो सकती हैं जिसमें सबको जोड़ कर रखने वाली जो बात है वो बहुत ज़्यादा लाजवाब है। चलिए, गृह कार्य की स्लाइड आपकी स्क्रीन पर आ गई है। इसका मतलब यह है कि अब कक्षा जो है समाप्ति की ओर है, तो आप गृह कार्य बताएं।
गृह कार्य में मिलान करने के लिए दिया गया है। हमने बहुत सारे खेलों की बात करी, तो कौन सा खेल किससे जुड़ा है उसे मिलाना है।
हम्म।
एक तरफ दिए गए हैं गिल्ली, मांझा और बल्ला। अब ये किससे संबंधित हैं दूसरे कॉलम में? पतंग, गेंद और डंडा। बच्चों को इन शब्दों को एक दूसरे से मिलाना है। तो ये आप सभी का गृह कार्य है और गृह कार्य के साथ इस बार संशोधित गृह कार्य नहीं दिया गया है, क्योंकि इसे इसी तरह से बनाया गया है कि सभी बच्चे आसानी से इसे अटेम्प्ट कर पाए।
बिल्कुल आसानी से आप कर सकते हैं और कक्षा एक की ईमेल आईडी का प्रयोग कर सकते हैं हमें भेजने के लिए।
ये गृह कार्य की जो प्रस्तुति का है प्रारूप, यानी कि आप उसे हम तक कैसे भेजेंगे, अपना नाम लिखें, कक्षा, अपने विद्यालय का नाम, पता उसका लिख सकते हैं, शिक्षक का नाम, और आप इसमें शिक्षक की जगह पूजा जी का भी नाम लिख सकते हैं। सत्र की तिथि आज का आप लिख सकते हैं कि 20 फरवरी को आपका ये सत्र हुआ है, और आप अपनी चाहे तो फ़ोटो भी लगा सकते हैं जो कि ऐच्छिक है। यदि आप लगाएंगे तो हमें अच्छी, अच्छा लगेगा, हमें खुशी होगी कि आप जो है अपनी तस्वीर के साथ हमें भेजेंगे और हमें पता लगेगा कि आपने ये गृह कार्य किया है। तो चलिए अब हमारा ये जो सत्र है इसे समाप्त करते हैं। आ, आ, मुझे आशा है कि बच्चों को आज ये मैदान में जो हमने गेंद बल्ला खेला, जिससे हमने ईवीएस भी पढ़ी, हमने जो है तमाम सारी शब्द भंडार भी बढ़ाया अपना, उसका बहुत मज़ा आया होगा, लुत्फ़ उठाया होगा।
जी,
पूजा जी आप यहाँ तक आई, आपने बैट बॉल के ज़रिए बताने की कोशिश की कि क्या पूरा पाठ है, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत आभार आपका।
धन्यवाद आप सभी का।
हमारा ये सेशन हम यहाँ समाप्त करेंगे, लेकिन उससे पहले मेरे पास एक जी ट्वेंटी से रिलेटेड अनाउंसमेंट है which I would like to share with you. We are proud that India assumed the G twenty presidency and will convene the G20 Leaders Summit for the first time in the country in 2023. A nation deeply committed to the democracy and multilateralism, India's G20 presidency would be a watershed moment in the history as it seeks to play an important role by finding the pragmatic global solutions for the well-being of all and in doing so manifest the true spirit of Vasudhaiva Kutumbakam or the world is one family. इसी के साथ हम अपना ये सेशन यहाँ समाप्त करेंगे और मैं मेघा को भी धन्यवाद कहूँगा जिन्होंने पूरा सेशन आज साइन लैंग्वेज में इंटरप्रेट किया। Thank you very much Megha. फिलहाल आप हमारे तमाम और सेशंस के लिए जुड़े रहिए। मुझे और मेरी पूरी टीम को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।